दौड़ना सेहत के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत से फिटनेस फिक्र को नहीं पता कि Running और जॉगिंग में बहुत अंतर है। दोनों के रिजल्ट भी अलग है। तो आइए जानते हैं क्या फ़र्क है दोनों में और दोनों के फ़ायदे क्या है। Running एक फिजिकल एक्टिविटी है जो सेहत से जुड़ी अनगिनत फायदे देती है, जब तक इसे ठीक तरीके से और अच्छी सेहत की स्थिति में किया जाए। जॉगिंग क्या है? दरअसल जॉगिंग और Running एक नहीं है, हालांकि दोनों एक्टिविटी समान एक जैसी है। शाब्दिक रूप से जॉगिंग का अर्थ है धीरे धीरे दौड़ना, अर्थात धीमी या रुकी हुई गति से चलना। यह हाई इम्पैक्ट एक्सरसाइज है। यह ज्वाइंट पर दबाव डालता है, खासकर घुटनों पर। jogging exercise बिना किसी शारीरिक नुकसान के एरोबिक रेजिस्टेंस ट्रेनिंग और फिजिकल एप्टीट्यूड की क्षमता को बढ़ाने में बहुत मददगार होता है, जो बहुत तीव्र एक्सरसाइज से मिलता है। यह रिकवरी के लिए एकदम सही है। उन लोगों को जॉगिंग की सलाह दी जाती है जो लोग मीडियम इंटेंसिटी वाले एरोबिक एक्सरसाइज करना चाहते हैं और इंटेंस एक्सरसाइज नहीं करना चाहते हैं। जॉगिंग किसी भी उम्र में कई तरह के हेल्थ से जुड़े फायदे देती है, लेकिन हाई इम्पैक्ट फिजिकल एक्टिविटी को करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना ज़रूरी है, वरना जोखिम उठाना पड़ सकता है। इस मामले में निचले अंगों में चोट का कारण बन सकती है। जॉगिंग करने के फायदों के बारे में बात करें तो यह शरीर में बेहतर ऑक्सीजन अवशोषण, अच्छे कोलेस्ट्रॉल या एचडीएल की मात्रा में बढ़ोतरी करता है, ट्राइग्लिसराइड्स में कमी और रक्तचाप को कम करने के जरिए हृदय की कार्यक्षमता और कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ में सुधार करता है। यह प्लेटलेट कंसंट्रेशन को कम करता है और फाइब्रिनोलिटिक एक्टिविटी को बढ़ाता है, जो रोग संबंधी थक्के को रोकता है। आइए अब बात करते हैं Running क्या है। जब हम Running की बात करते हैं तो हमारा मतलब है ठोस तकनीकों का पालन करते हुए विशिष्ट उद्देश्यों के साथ प्लान के अनुसार ट्रेनिंग में भाग लेना। दूसरे शब्दों में कहें तो एक्सरसाइज में भाग लेना। Running में high impact intense aerobic exercise शामिल है, जिसमें आप लगभग 10 मिनट प्रति मील तक की स्पीड से दौड़ते हैं। इसका मतलब है एक मील दौड़ने में अधिकतम 10 मिनट लगते हैं। अगर Running करने के फायदों के बारे में बात करें तो यह कार्डियो रेस्पिरेटरी टॉलरेंस को बढ़ाते हुए हड्डी, ज्वाइंट और हृदय की सेहत में मदद करता है। मांसपेशियों को मजबूती और शरीर के बीच वाले हिस्से में फाइबर टोन को बढ़ाता है, वजन बनाए रखने में मदद करता है और वजन घटाने को बढ़ावा देता है। दोस्तों, आज के इस विडियो में बस इतना ही। इस तरह की और हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।